हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? Friends, Arnab Goswami abetment to suicide case में एक बड़ी खबर आई है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं और साथ में कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा जो सुनवाई के दौरान हुई थी और कौन से Argument अर्नब के एडवोकेट ने दिए थे और किस पॉइंट पे वो Argument फेल हो गए, ये भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने एक नया माउथ ऑर्गन हारमोनिका का चैनल खोला है यूट्यूब पे, और जो माउथ ऑर्गन के लवर्स हैं, जो माउथ ऑर्गन सीखना चाहते हैं, वो उसे ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो वो जो माउथ ऑर्गन चैनल होगा एक्सक्लूसिवली सिर्फ उसमें माउथ ऑर्गन के लेसन्स, हारमोनिका के लेसन्स होंगे। तो शुरू करता हूँ फ्रेंड्स। Arnab Goswami के खिलाफ जैसा आप जानते हैं अबेटमेंट टू सुसाइड का केस चल रहा है और इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें बेल दिया हुआ है। तो अभी उनको बेल मिला हुआ है, वो अभी बेल पर बाहर हैं। तो फ्रेंड्स, Arnab Goswami के एडवोकेट ने मुंबई High court में एक एप्लीकेशन डाला था और एप्लीकेशन में यह प्रार्थना किया गया था कि ये जो चार्जशीट मुंबई पुलिस ने फाइल किया है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के कोर्ट में, उस चार्जशीट को रद्द किया जाए और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को डायरेक्शन दिया जाए High court द्वारा कि वो इस मामले का संज्ञान न लें, यानी कि इसकी सुनवाई न करें। ये प्रेयर उन्होंने किया था मुंबई High court में। तो अर्नब के वकील ने जब Argument किया था मुंबई High court में, तो उन्होंने कहा था कि उनका बेस्ट Argument है सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट दिया गया था वो उनका बेस्ट Argument है। 27 नवंबर को आपको मालूम होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था और उसी जजमेंट में Arnab Goswami को बेल भी दिया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या था मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, A prima facie evaluation of FIR does not establish the ingredients of the offense of abetment of suicide under section 306 IPC। यानी कि अर्नब के वकील ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट में कहा था कि अब प्राइमा फेसी, प्राइमा फेसी माने प्रथम दृष्टि, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से, प्रथम दृष्टि में ऐसा लगता है कि एफआईआर जो फाइल की गई है उसमें 306 यानी कि अबेटमेंट टू सुसाइड वाला केस नहीं बनता है। ये Argument दिया था अर्नब के वकील ने। उन्होंने कहा था ये जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का, यही मेरा सबसे बेस्ट Argument है। तो इसी पर मुंबई High court ने प्राइमा फेसी जो वर्ड है उसको पकड़ लिया और कहा कि प्राइमा फेसी का मतलब होता है कि प्रथम दृष्टि, यानी कि ऐसा अनुमान लगता है, प्रथम दृष्टि पे ऐसा लगता है कि केस नहीं बनता है, लेकिन ये अनुमान है, ये कंफर्म नहीं है। प्रथम दृष्टि प्राइमा फेसी का मतलब है कि केस अभी ओपन है, इसलिए केस चलना चाहिए। केस चलने पर सुनवाई होगी, उसके बाद जो निष्कर्ष निकलेगा, नतीजा पहुंचेगा, उसको माना जाएगा। तो यानी कि मुंबई High court ने साफ कर दिया कि ये जो प्राइमा फेसी वर्ड जो सुप्रीम कोर्ट ने यूज़ किया है, इसका ये मतलब है कि उन्होंने ये कंफर्म नहीं बोला है कि केस नहीं बनता है। उन्होंने कहा है कि प्रथम दृष्टि में ऐसा लगता है कि केस नहीं बनता है, लेकिन केस ओपन है, इसकी जांच होनी चाहिए और फिर इसका जो नतीजा निकलेगा वही माना जाएगा। तो इसके बाद अर्नब के वकील एडवोकेट पोंडा ने कहा कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने ऑलरेडी इस मामले का संज्ञान ले लिया है, चार्जशीट का संज्ञान ले लिया है, इसीलिए उन्हें परमिशन दिया जाए कि वो एक फ्रेश एप्लीकेशन फाइल करें जिसमें कुछ चेंजेस वो लाना चाहते हैं, कुछ चेंज करके फिर वो एप्लीकेशन दोबारा फाइल करना चाहते हैं। इस पर मुंबई High court ने उन्हें परमिशन दे दिया है। अब फिर से मामले की सुनवाई 6 जनवरी 2022 को होगी। तो देखा जाए 6 जनवरी 2022 को, दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, 2021 पे क्या होता है, क्या Arguments होते हैं, अर्नब को उसमें कुछ राहत मिलती है कि नहीं, वो पता चलेगा 6 जनवरी को। तो जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आती रहेगी मैं आपको बताता रहूँगा। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में फ्रेंड्स, बने रहिएगा इस चैनल से। Bye bye.